Hi guys, this side watching Educative VK. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं राउंड टू के अलॉटमेंट के बारे में। W B J round two allotment आ चुका है कल, और कल से ही मुझे बहुत सारा डीएम और बहुत सारा मैसेजेस और बहुत सारा कमेंट्स मिलना शुरू हो गया। जैसा कि हर बार होता है, भैया ऐसा हो गया, क्या करें क्या करें क्या करें। तो इसीलिए मैं यार वेट करता हूँ, सब कुछ देख लूँ, उसके बाद मुझे एक ओवरऑल पता चल जाए तो मैं वीडियो बना के वीडियो बना के वीडियो के थ्रू सब कुछ क्लियर कर दूँ। ठीक है, मेरा खुद से ये रहता है। तो जो भी बच्चे चैनल को पहली बार देख रहे हैं यार, जो भी पहली बार देख रहे हो यार, ठीक है, जो जूनियर्स हो यार, प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना चैनल को, क्योंकि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा आपके आने वाले समय के लिए, कॉलेज में भी हेल्पफुल रहेगा। साथ साथ जेईई मेंस वाले जो देख रहे हैं यार, सब्सक्राइब कर देना, आपको वेस्ट बंगाल काउंसलिंग में भी हेल्प मिलेगा और जेईई मेन जो सा मैं तो हेल्प करूँगा ही। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट बात यार, एक मेरा बात ध्यान में रखना, इस बार का काउंसलिंग यार चेंज हुआ, जिसके वजह से बहुत सारा प्रॉब्लम फेस करना पड़ा बहुत बच्चा को। अभी मुझे देखने मिल रहा है जिसका रैंक अच्छे है, जो 15 के या 16 के के रैंकर्स हैं, बट उन्हें कॉलेज अभी तक नहीं मिला है। क्यों नहीं मिला है? क्योंकि उसने मेरे बातों को अच्छा से ध्यान से देखा नहीं। ठीक है, मैं यार एक्सपीरियंस्ड हूँ, मैंने बहुत सारा काउंसलिंग किया, तभी मैं आपको बता रहा हूँ, मैं ऐसे नहीं बता रहा हूँ। ठीक है, उसके रिगार्डिंग इसलिए मैंने एक अच्छा से बता भी दिया पोर्टल की आप जाके वहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हो, वो आपको कॉलेज लिस्ट भी दे देंगे। वैसे मेरा वीडियो एनफ है, अगर मैंने हर सेक्टर पे वीडियो पहले से बना दिया, चाहे वो फार्मेसी बोलो, चाहे वो engineering बोलो, ठीक है, चाहे वो गवर्नमेंट बोलो या तो प्राइवेट बोलो, हर चीज़ के ऊपर अलग अलग मैंने वीडियोज़ बना दिया है। और मैंने बार बार एक चीज़ बात आपसे कही है कि यार आप सिर्फ मत देखो कि मुझे अच्छे अच्छे कॉलेजेस चाहिए, नहीं, ये गलती पे इस बार मत रहना। आपको max to max choice filling देना है अच्छे कॉलेजेस का, ठीक है, एवरेज से लेके अच्छे कॉलेजेस का, क्योंकि इससे प्रोबेबिलिटी आपका चांसेस बढ़ता है। यही गलती हो रहा है बार बार, बहुत कोई से हो रहा है, अभी तक उन्हें कॉलेज नहीं मिला है। देखिए रैंक लाना कोई आसान बात नहीं है, बच्चे मेहनत करते तब जाके रैंकर्स आता है। तो जो 15 के वाले उससे नहीं मिला और जो 50 के है उसे मिल चुका है, तो वो अगर सुने तो कैसा लगेगा। इस बार का काउंसलिंग ऐसा ही हुआ है, क्योंकि काउंसलिंग पैटर्न चेंज हुआ है। इन साइकिल में वही ना होता है, इन साइकिल में आपको जो अच्छा जो डिजर्व्ड कैंडिडेट है उसे मिल जाता है, इसीलिए इन साइकिल बनाया गया और वहीं पे सारा खेला ख़त्म हो जाता है। तो आज का वीडियो यार इन साइकिल के रिगार्डिंग डाउट्स तो अभी आपको मिला है, बहुत सारा कैसा है भैया, पहले वाला ही कॉलेज वापस से मिला है, अब क्या करें, ये सारा डाउट क्लियर होगा। तो वीडियो को देखते रहिए अच्छे से कि सारा डाउट क्लियर हो तभी कमेंट करो। ठीक है, वीडियो को देखो, मैं तो हर चीज़ बताता हूँ यार, ये आपकी ज़िंदगी में एक ही बार आपको झेलना है। ठीक है, मुझे पता है बहुत कोई को टेंशन हो रहा होगा, जिसे मिल गया उसे कोई बात नहीं, वो तो मस्त है, बट जो अभी भी गुजर रहा है उस कंडीशन से उसे टेंशन अभी हो रहा होगा, बहुत माथा परेशान हो रहा होगा, लाइफ का सवाल है। तो अगर टेंशन मत लो यार, बात को समझो, क्लियर करो, हड़बड़ी मत रहो, सब कुछ होगा। कुछ दिन की बात है, कुछ दिन बाद तो ये ख़त्म ही होने वाला है। आप कॉलेज लाइफ में जाओगे, आराम से एंजॉय करोगे अपना लाइफ, एक न्यू आपको यहाँ मिलेगा।
सो बस कुछ ही दिन का बात है, तो इसे ध्यान से करो क्योंकि इस पर आगे का फ्यूचर आपका टिका हुआ है। इसलिए मैं बोलता हूँ ध्यान से देखा करो, फिर डाउट रहे तो कमेंट किया करो, एक ही चीज़ मत पूछा करो, उससे मैं भी नहीं बता सकता आपको और आप भी झूठ मूठ का परेशान होगे, ठीक है। मैंने कोशिश करता हूँ हर वीडियो में सारा आंसर देने का, तो कम से कम वीडियो को देखो तो क्लियर होगा। तो चलो, जैसा कि हर बार होता है, इस बार भी आपका है अपग्रेड फ्रीज का ऑप्शंस। तो बहुत बच्चों का डाउट है कि भैया सबसे पहला वाला हम बात करते हैं कि मान लो जो इसने इन साइकिल में सेम कॉलेज मिला, सेम कॉलेज चलता ही रहा चाहे वो कुछ भी हो, उसने अपग्रेड किया था, बट राउंड टू में भी उसे सेम कॉलेज मिला है। क्या सेम कॉलेज मिला है? अब वो क्या करें? तो देखो यार, सेम कॉलेज मिलने पे आपको याद होगा जिस जिसको इन साइकिल वाला राउंड में सेम कॉलेज मिला था वो उनके पास क्या क्या ऑप्शंस था। या तो वो फ्रीज कर सकते हैं, या तो विड्रॉ कर सकते हैं, हट जा सकते हैं, या तो फ्रीज करने का है, या तो नो चेंज करने का, यही ऑप्शन आ रहा था। अपग्रेड नहीं आ रहा था। क्यों क्यों नहीं आ रहा था? क्योंकि देखो वेबजी ने कहा आपको अपग्रेड दिलाना, तो आपने यस अपग्रेडेशन कर दिया, बट वो अपग्रेड तो हुआ नहीं, वो तो वही कॉलेज आ रहा है। सो दैट्स वाई वो बाय डिफ़ॉल्ट अपग्रेडेशन में है, अभी भी है। सेम कंडीशन राउंड टू में भी हुआ है। इस बार जो आपका लॉगिन बहुत कोई कर रहे हैं तो उन्हें किसी को फ्रीज का ऑप्शन नहीं मिल रहा है, तो किसी को अभी अपग्रेड का ऑप्शन नहीं मिल रहा है। तो यार अभी वेट करो, आपका टाइम है अच्छा से, ठीक है। एक तारीख तक, एक तारीख को इन साइकिल है, मीन्स ये मंथ तो अभी टाइम है आपके पास, ट्वेंटी नाइन से लेकर थर्ड अभी थर्टी तक तो आपके पास टाइम है आराम से, ठीक है। इतना दूर तक टाइम है, डेट शीट एक बार चेक कर लेना फिर भी, लेकिन मुझे जितना तक याद है थर्टी तक है। एक तारीख को आपका इन साइकिल का फिर से अलॉटमेंट मिलेगा जो राउंड टू का है। सो उससे पहले तक आप कर ही सकते हो। तो बात यहाँ ये है कि अभी टाइम है तो थोड़ा वेट करो, because website में कभी कभी टेक्निकल ग्लिच भी आता है, ठीक। ऐसा नहीं कि फ्रीज का ऑप्शन नहीं मिलेगा, फ्रीज का ऑप्शन सबको शो करेगा। देखो फ्रीज का ऑप्शन कभी हटेगा नहीं, फ्रीज का ऑप्शन हर समय शो करेगा जिसको ये डाउट है, ठीक है। और जिसका अपग्रेड का डाउट है, भैया सेम कॉलेज मिला, अपग्रेड का ऑप्शन नहीं आ रहा है, सो जस्ट वेट। अगर आपको एक दिन बाद अपग्रेड का ऑप्शन नहीं मिलता या अभी भी नहीं मिल रहा है, एक बार आप हेल्पलाइन में कॉन्टैक्ट कर सकते हो, मैं आपको सेफ साइड बता दे रहा हूँ। लेकिन मैं जानता हूँ, जितना मैं जानता हूँ आपको बताता हूँ, इन साइकिल में सेम प्रॉब्लम हो रहा था बहुत बच्चों के साथ। उसने मैंने बताया कि भैया आपने अपग्रेड तो कर दिया है, चलो अच्छी बात है, तो अगर आपको ऑप्शन नहीं मिल रहा है इसका मतलब वेबजी ने आपको अपग्रेड में ही डाल कर रखा है, आप समझ रहे हो, वो अपग्रेड में ही डाल कर रखा है। इसका कंफर्मेशन के लिए आप जब विलिंगनेस में क्लिक करोगे अपना टैब में तो वहाँ देखना यस अपग्रेडेशन में टिक ऑटोमेटिकली है कि नहीं। अगर वो ऑटोमेटिकली है इसका मतलब वो अपग्रेडेड ही है, क्योंकि आपको सेम ही कॉलेज मिला है, आपको तो अपग्रेडेशन मिला नहीं है, ठीक है। अब वो अपग्रेडेशन इन साइकिल में मिलेगा कि नहीं वो बात की बात है, वो तो समय में पता चलेगा। तो ये जो कन्फ्यूज़न था ये दूर करो, जिसे सेम कॉलेज मिल चुका है, जो परेशान है, क्योंकि मैक्सिमम बच्चों को सेम कॉलेज मिला है फर्स्ट राउंड के बाद सेकंड राउंड में। इसका कारण क्या है वो भी थोड़ा बताएंगे, क्योंकि सेकंड राउंड में थोड़ा सा अच्छा उम्मीद था लेकिन उतना अच्छा हुआ नहीं। मुझे तो लगता है फर्स्ट राउंड बहुत अच्छा था as compare to second round, है ना। अब ये इन साइकिल में क्या होता है ये आपका सीट वैकेंसी आने के बाद ही पता चलेगा।
कि इन साइकिल में क्या होगा, ठीक है। वैसे तो सीट वैकेंसी अभी नहीं, इन साइकिल के बाद ही आएगा, अभी नहीं आता है सीट वैकेंसी, तो वेट करो, अगर अभी निकल जाए तो अच्छी बात है, लेकिन मुझे उम्मीद तो कम है, सीट वैकेंसी इन साइकिल के बाद ही आएगा। अब यहाँ पे डिपेंड करता है कैंडिडेट्स पे कि कितने नंबर कैंडिडेट्स आते हैं जाते हैं, क्या होता है, तब वो इन साइकिल पे इफेक्ट करेगा, जो अभी सिनेरियो चल रहा है जिसके हिसाब से मैं बोल सकता हूँ, ठीक। अब यहाँ प्रॉब्लम है जिसको कि भैया अपग्रेड करें कि फ्रीज कर लें, तो देखो यार अपग्रेड करो, राउंड थ्री तो है ही अपने पास, बात समझ रहे हो, अपग्रेड करो, आराम से करो, टेंशन की बात नहीं है। अच्छा कॉलेज में मिल गया तो भी अपग्रेड कर सकते हो, क्योंकि अपग्रेड करने पे भी आपको सेम कॉलेज मिल सकता है। जब सेम मिल जाए तो फ्रीज कर लेना, नहीं तो फिर अपग्रेड में छोड़ दो, बात समझ रहे हो, वही कर सकते हो। नहीं तो अगर तुम्हें एडमिशन लेना है तो तुम्हें बहुत अच्छा कॉलेज, सब कुछ सेटिस्फाइड हो, बार बार बोलता हूँ तुम्हें सब तरफ से सेटिस्फेक्शन मिल रहा है कि तुम्हें जो चाहिए था अपने रैंक के हिसाब से अच्छा कॉलेज मिल रहा है, तो तुम फ्रीज कर लो बिना कोई टेंशन के और जाकर एडमिशन करवा लो। और फ्रीज करोगे तो उसके बाद इसी राउंड के अंदर एडमिशन करवाना, ठीक है, कोशिश करना इसी राउंड में सब कुछ कंफर्म करा के एडमिशन कराने का, ठीक है। इन साइकिल के बाद भी चलेगा, लेकिन इसी राउंड के अंदर, राउंड टू के अंदर, because round three अलग हो जाता है, ये मैं पहले ही क्लियर कर दे रहा हूँ। अब विड्रॉ की बारी आती है, जिसका विड्रॉ का टेंशन है, भैया जो मुझे फ्रीज़ हो गया, भैया मैं फ्रीज़ कर लिया हूँ, मुझे क्या पैसा वापस मिलेगा, मुझे अपग्रेडेशन नहीं चाहिए वो कॉलेज। तो जिसका ये बात है उसको मैंने विड्रॉ वाला वीडियो पहले ही बनाया था, आपको आई डिस्क्रिप्शन आई बटन में लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक होगा, प्लेलिस्ट है, जाकर देख लो वहाँ पे कि विड्रॉ आप कभी भी कर सकते हो। विड्रॉल का आपको ऑप्शन टैब में मिलता है नीचे में, अगर आपने फ्रीज कर दिया है तो नीचे में देखो विड्रॉल का ऑप्शन आपको मिलेगा, जहाँ पे आपका विलिंगनेस वगैरह का टैब होता है उसके नीचे में विड्रॉल का भी ऑप्शन आएगा, वो ऑप्शन में क्लिक करो, आपका विड्रॉल हो जाएगा, आपका पैसा साठ दिन के बाद, सिक्सटी डेज़ के बाद वापस आएगा। नहीं तो अगर आप एडमिशन नहीं भी लेते हो तो बाय डिफ़ॉल्ट, अब मैंने बताया है जो एडमिशन नहीं लेते हैं वीएफजी उसके बाद वो लिस्ट निकालता है कितने कैंडिडेट्स जो है जिसने फ्रीज करने के बावजूद भी एडमिशन कॉलेजेस में नहीं लिया है, सो वो सारे बच्चों का फ़ी वो रिफंड करते हैं, ठीक है। यही प्रोसेस चलता आ रहा है, यही प्रोसेस चलता है अभी। इसके रिगार्डिंग फिर भी डाउट है तो एक बार हेल्पलाइन में कांटेक्ट कर सकते हो। ऐसे मैंने तो सब कुछ क्लियर कर ही दिया था विड्रॉल के ऊपर में, है ना, लेकिन टाइम लगता है, ये मत समझना कि आज की है तो कल में मेरा पैसा वापस आ जाएगा। तो जिससे क्या क्या करना है क्या नहीं करना है, आई होप सब कुछ क्लियर होगा, ठीक है। आपको फ्रीज़ का ऑप्शन सबको मिलेगा, टेंशन की बात नहीं है। अगर नहीं फ्रीज़ का ऑप्शन आ रहा है तो हेल्पलाइन में कांटेक्ट कर लेना, लेकिन ऑप्शन सबके पास आता है। फ्रीज़ किसी का हटेगा नहीं, किसी भी राउंड में नहीं हटेगा, भले अपग्रेड दिख सकता है नहीं दिख सकता, लेकिन फ्रीज़ रहेगा। और नो चेंज वाले जब बोल रहे हैं भैया नो चेंज करें, तो नो चेंज करोगे तो राउंड थ्री में आपको चॉइस फिलिंग का ऑप्शन मिलेगा, और जो अभी अपग्रेड करोगे राउंड थ्री में ऑप्शन नहीं मिलेगा। ये तो क्लियर सी बात है। जो अभी अपग्रेड करेंगे, ठीक है, मान लो इसे नया मिला, अपग्रेड किए, इन साइकिल में उसे नया कॉलेज मिलेगा, बाई चांस इन साइकिल में नया मिला, उसमें इन साइकिल में अगर अपग्रेड किए तो राउंड थ्री में तुम्हें चॉइस फिलिंग नहीं मिलेगा। अगर इन साइकिल में अपग्रेड नहीं किए तो राउंड थ्री में चॉइस फिलिंग मिलेगा। अगर इन साइकिल में अच्छा कॉलेज मिल चुका है तो या तुम एक्सेप्ट कर लो, चांसेस तो इन साइकिल में ज़्यादा ही होता है।
तो आई होप क्लियर होगा, बिकॉज लेकिन इस बार मैं इतना बोल सकता हूँ कि इन साइकिल में ज़्यादा वेरिएशन राउंड वन के हिसाब से देखने नहीं मिलेगा, ठीक है, उतना नहीं मिलेगा, थोड़ा सा कम होगा इस बार ज़्यादा रिजल्ट। जो पहले ऐसा था कि बहुत अच्छा हल्दिया का भी इतना ज़्यादा कट ऑफ चल गया, इसका भी इतना ज़्यादा कट ऑफ चल गया अच्छे अच्छे कॉलेज का, इस बार वो चांसेस कम है। तो आई होप सब कुछ क्लियर हो गया होगा। नहीं भी फिर भी डाउट हो तो कमेंट करना, और चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, बार बार बोलता हूँ यार। और अच्छा लगता है तो लाइक किया करो यार, मोटिवेशन मिलता है अपने को वीडियो बनाने का, ठीक है। मिलते हैं अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखो और अपना परिवार का भी ध्यान रखना, बिकॉज कोरोना चल रहा है अभी भी, और काउंसलिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय।